हेलो, नौ बज गए हैं और आपके आशु भैया आज के हैं अपना रैपिड फायर लेके अपना टेन ऑन टेन, जिसका मतलब है दस मिनट में दस शब्द। और ये वर्ड्स क्यों इंपॉर्टेंट हैं? ये वर्ड्स इंपॉर्टेंट हैं ना सिर्फ आपके एक एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए, लेकिन अगर आप चाहते हैं एक बहुत अच्छा ओरेटर बनना, एक बहुत अच्छा स्पीकर बनना और अपने कॉलेज में जाके किसी भी सोसाइटी में डिबेट में पार्टिसिपेट करना या एक बहुत अच्छी रिपोर्ट लिखना या कहीं पर भी आपको लिखनी है कोई एप्लीकेशन और उसमें आप अटक जाते हैं कि शब्द क्या लिखें और कौन सा शब्द कहाँ पे यूज़ होगा, तो उसी के लिए ये सेशन आपके लिए अटेंड करना बहुत ज़रूरी है। मैं हर रात नौ बजे आता हूं आपके लिए लेकर ये सेशन, जहां पर दस मिनट में हम कोशिश करते हैं आपको दस शब्द सिखाने की। ये शब्द आप लोगों को कैसे लग रहे हैं, क्या आप इनको बहुत अच्छे तरीके से अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में यूज़ कर पा रहे हैं या नहीं, मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और सेशन के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। तो फटाफट से सेशन को लाइक कर दो और शेयर कर दो, और सिर्फ आपके लिए नहीं, आपके घर में अगर कोई आपका छोटा भाई बहन या बड़ा भाई बहन भी है तो उनको भी बोलिए कि आके ये सेशन अटेंड करें, अपने कजन्स के साथ, अपनी फैमिली के साथ शेयर करें, क्योंकि vocabulary तो है कॉमन, हम सबको ज़रूरत है शब्दों की, तभी तो हम बात कर पाएंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं हम इस सेशन की, जहां पर हम करेंगे आज के दस वर्ड्स दस मिनट में, और ये दस मिनट आपकी जीवन के लिए हो सकते हैं गेम चेंजर। तो इसलिए सेशन के एंड तक बने रहिए, सेशन को लाइक कर दीजिए और ज़रूर शेयर ज़रूर कर दीजिए। तो हम देखते हैं उससे पहले कि जो आपकी CLAT की प्रिपरेशन के लिए अड्डा हमेशा कुछ ना कुछ करता रहता है, और आपके आशु भैया भी लेके आए हैं आपके लिए ये हसल बैच। जी हाँ, अगर आप चाहते हैं CLAT जैसे एग्जाम को पार करना, क्योंकि फॉर्म हो चुके हैं आउट, अभी भी टाइम है, भर दीजिए जाके फॉर्म। अगर हैं आप क्लास ट्वेल्थ में और या आप पास कर चुके हैं क्लास ट्वेल्थ और चाहते हैं एक लॉ, एक जैसा एक रिवॉर्डिंग करियर अपने लिए बनाना, तो जाके फटाफट से ये एग्जाम के लिए रजिस्टर कर दीजिए। Third November is the last date, और उसके लिए प्रिपरेशन के लिए आ जाइए हमारे पास, कोड लगाइए वाई सेवन वन थ्री और पा जाइए maximum discount on this hustle batch. आगे चलते हैं हमारे पास, अगर आप M H C E T Maharashtra के एग्ज़ाम देना चाहते हैं और आप वहीं के रेजिडेंट भी हैं तो, तो आपको मिलेगा ही एटी एटी फाइव परसेंट का रिजर्वेशन। और अगर रेस्ट ऑफ इंडिया से भी आप चाहते हैं एम एच सी ई टी का एग्ज़ाम देना, या अगर आप CUET PG का एग्ज़ाम भी देना चाहते हो जो कि पीजी के लॉ के लिए होता है, तो आप ये हमारे बैचेस विक्ट्री बैच और टाइटन बैच हम बात ले सकते हो। जो टाइटन बैच स्टार्ट हो रहा है दस अगस्त से और विक्ट्री बैच स्टार्ट हो चुका है आपके लिए जुलाई फोर्थ से। आप जाके फटाफट से इन बैचेस को ले सकते हैं। कोड रहेगा वही वाई सेवन वन थ्री। तो लॉ के कोई भी बैच आपको चाहिए तो आप उसमें सिर्फ लगा सकते हैं वाई सेवन वन थ्री और पा सकते हैं मैक्सिमम डिस्काउंट। तो आइए चलते हैं हम अपने पहले वर्ड की तरफ। और पहला वर्ड क्या देखिए, देखिए जरा इस प्यारे से बच्चे को जो बिल्कुल गुमसुम सा और कोने में you know अकेला खड़ा हो, तो उसको हम क्या बोलते हैं? The word is aloof. Aloof को हम बोलते हैं somebody who is alone on the roof, कोई अलोन ऑन the roof.
एक गाना था ना, in the rain and on the roof, ठीक है, on the roof in the rain. लेकिन अगर कोई पूरी की पूरी पार्टी में कोई अकेला कहीं कोने में खड़ा हो, जिसको आ, लोगों से बात करने में थोड़ी सी झिझक सी महसूस होती हो या बात ना कर पाता हो, उसको हम बोलते हैं अलूफ, मतलब कि alone on the roof. That means somebody who is reserved, detached, unfriendly, unapproachable, somebody who is shy, introvert, जो थोड़ा सा you know डर लगता हो जिसको किसी से बात करते हुए, अनफ्रेंडली हो, जो घुलता मिलता नहीं हो, उसको बोलते हैं हम अलूफ। ठीक है, इसके एंटोनिम्स क्या हो जाएंगे? Compassionate, kind and warm, somebody who is friendly, जो एक दूसरे से बात करके आगे चले। तो he is generally aloof in social gatherings. कई लोग होते हैं ना जो सोशल गैदरिंग्स में थोड़ा सा ऑकवर्ड महसूस करते हैं, क्यों? क्योंकि वो थोड़ा एक दूसरे से डिस्टेंट रहते हैं, उसको बोलते हैं हम अलूफ। अगला वर्ड आपके सामने है हैपलेस। हैपलेस में ऑलरेडी आपके सामने वर्ड है हैप। हैप का मतलब होता है to you know laugh and to be jolly nature. लेकिन हैप और लेस, आपकी जिंदगी से हैप्पीनेस ही चली गई, हैप्पीनेस और लेस हो जाए तो क्या कहेंगे? Happiness plus less is somebody who is unlucky, unfortunate. ठीक है, तो कोई अनलकी हो, अनफॉर्चुनेट हो, या फिर जिसकी जिंदगी से खुशियां चली गई हो, रूठ गई हो, उसे बोलते हैं हम हैपलेस। एंटोनिम क्या होगा इसका? एंटोनिम होगा फॉर्चुनेट या lucky, somebody who is lucky, somebody who is fortunate enough to do something right. ठीक है, so sentence Ram is hapless in matters of love. कहीं लगता है ना भाई दिल का मामला है, हर किसी का दिल नहीं लगता और ना ही हर किसी को यहाँ मिलता प्यार जिंदगी में। तो हर किसी को जब प्यार नहीं मिलता तो उसको हम क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं हम हैपलेस। भाई सच एन अनलकी थिंग ना, अगर किसी को प्यार ही ना मिले जीवन में, राइट, सो उसको बोलते हैं हम हैपलेस। अगला वर्ड देखते हैं। अगला वर्ड हमारे पास है एसर्बिक। एसर्बिक क्या होता है? एसर्बिक को बोलते हैं somebody who is rude, somebody who is harsh. ठीक है, rudeness, harshness, acidic, taste is sharp, sour. जैसे आप बोलते हैं ना, ये तो बहुत ज्यादा खट्टा है, तो खट्टा इज एसर्बिक है। ठीक है, और आज तो मुझे डांट पड़ गई, पापा ने बहुत ज्यादा डांटा, तो ही वाज एसर्बिक। तो देखें ना, तो इसको हम कैसे याद कर सकते हैं? इसको आप वर्ड को ऐसे भी याद कर सकते हो कि इसको आपने तोड़ दिया, ठीक है ना, आपने इसको तोड़ दिया और इस वर्ड को आपने बना दिया, फॉर एग्जाम्पल आपने इस वर्ड को बना दिया एसर्बिटी। ठीक है, तो आपने वर्ड बना दिया एसर्बिटी। तो अगर आपने इस वर्ड को बनाया एसर्बिटी, तो आप क्या लिख सकते हो इसको? एसर एंड बिटी। So when there was no असर ऑन the बेटी, राइट, सो पापा ने कैसे बोला? पापा ने बोला विद एसर्बिटी। तो जब आपके ऊपर कोई असर ना पड़े और आपके पापा मम्मी भी आपको डांट के बोले, तो उसका मतलब होता है acerbity. That means when you are rude, when you are harsh, when you are firm, या फिर आप इसको एसिडिक भी बोल सकते हो जब कोई सिट्रस फ्रूट थोड़ा सा खट्टा निकल जाए। अगला वर्ड देखते हैं। अगला वर्ड है ऐसा इंसान जिसके कोई फीलिंग ही ना हो, उसको हम बोलते हैं इम्पैसिव। क्या बोलते हैं हम उसे? उसे बोलते हैं impassive. I M is a negative root, passive मतलब जिसके अंदर कोई फीलिंग्स ना हो। इसके लिए एक और वर्ड आता है जो स्टार्ट होता है ए से, तो क्या आप मुझे वो कमेंट करके बता सकते हो कि एक ऐसा इंसान जिसके अंदर कोई फीलिंग नहीं हो सक होती उसको हम क्या बोलते हैं? एक और वर्ड से मुझे जरूर लिख के आप बताइएगा, ठीक है। सो इमोशनलेस, विदाउट फीलिंग, जिसके अंदर कोई इमोशंस ना हो। एंटोनिम्स क्या हो सकते हैं? समबडी हु इज एंथुजियास्टिक या फिर पैशनेट, उसको हम बोल सकते हैं antonyms for the word impassive, right. So Raj is impassive towards animal. कई लोगों को होता है ना जो बहुत क्रूअल होते हैं एनिमल्स को, क्योंकि उन बेजुबान जानवरों को जब कोई तंग करता है ना तो हमें भी तो ना कुछ कुछ होता है, हमें लगता है कि ये क्यों कर रहा है भाई ऐसे, तो that is impassive. Next, inculcate. Inculcate का मतलब होता है when you implant something, when you instil something in, when you, um, you know persuade somebody to do something, उसको कहते हैं इनकलकेट। जैसे school inculcates good habits in you, so that's inculcate. Schools inculcate the habit of being on time, discipline सिखाते हैं, आपको सिखाते हैं, इंस्टिल करते हैं, आपको परसुएड करते हैं कि आपको ऐसी चीजें करनी चाहिए, तो उसको हम बोलते हैं inculcate. Next word is inimical. Inimical Latin में, एटिमोलॉजी में, लैटिन में इसका मतलब होता है एनिमी लाइक। सो एनिमी आपको ध्यान से दिख भी रहा होगा। सो इनिमिकल में आपको दिख रहा है enemy. So somebody who is harmful, somebody who is your enemy, somebody who can be hostile, somebody who can be adverse to your health. ठीक है ना, बापू सेहत के लिए तू हानिकारक है ना, तो ऐसे कोई एक ऐसा इंसान जो आपके लिए हानिकारक हो, आपके लिए हार्मफुल हो, एडवर्स हो, उसको हम बोलते हैं इनिमिकल। क्या बोलते हैं उसे? Inimical. So they both are inimical to each other, they both are enemies to each other. ठीक है, so it's an adjective, the word is an adjective. Next word जो है एक्यूमन। एक्यूमन होता है जब आपके अंदर किसी चीज को करने की क्षमता, कोई स्किल हो, उसको हम बोलते हैं एक्यूमन। तो बोलते हैं ना जैसे so and so person has a great business acumen, इसका मतलब उसके अंदर बिजनेस करने की एक क्षमता है, एक स्किल है। सो अ स्किल और an ability to do something accurately, कोई एक ऐसी चीज जो आप बहुत ध्यान से, बारीकी से कर सकते हो और बहुत फिनेस के साथ कर सकते हो, उसको हम बोलते हैं acumen. तो Simba has a considerable acumen for business, उसके पास बिजनेस की समझ है, उसको बिजनेस को करने का सलीका तरीका पता है। अगला वर्ड देखते हैं। अगला वर्ड है हेजिमनी। हेजिमनी में ग्रीक में, मतलब ग्रीक रूट में ये वर्ड वहां से बना है। उसमें हेजिमॉन का मतलब होता है somebody who is leader और an authority. So when there is a leader और अथॉरिटी, उसको बोलते हैं हम hegemony. An authority, dominance, a rule, ठीक है। So somebody who is an authority, somebody who is in dominance, somebody who has the authority, authoritative, उसको बोलते हैं hegemony. The two countries fought for complete hegemony, मतलब ये कंट्रीज क्यों आपस में लड़ रहे थे? सो दैट उनकी कंप्लीट अथॉरिटी आ जाए उस चीज के ऊपर, right. So the two countries fought for complete something, therefore hegemony is a noun. Hegemony is a noun. आपको पता होगा नाउन क्या होता है? Noun is a name, place, animal, thing. So something will be always a noun. इस तरीके से आप अपनी पार्ट ऑफ स्पीच भी आइडेंटिफाई कर सकते हो सेंटेंस में से। अगला देखते हैं, अगला is impecunious. Again im is a negative root, pecunious is related to wealth. So impecunious क्या होगा? जिसके पास पैसों की थोड़ी सी कमी हो, somebody who is poor, somebody who is indigent, somebody who has less money, उसको हम बोलते हैं इम्पेक्यूनियस। और इसका सेंटेंस क्या होगा? When I first met him he was an impecunious man. जब मैं उससे पहली बार मिला था तो वो बहुत, you know, बोलते हैं ना, इसमें मूवीज में भी दिखाते थे कि पैसे पैसे के लिए मोहताज होता था, लेकिन आज देखिए, आज उसके पास बंगला है, गाड़ी है, पैसा है, बैंक बैलेंस है, तुम्हारे पास क्या है, right. So that is what we call is impecunious. So impecunious is a person जिसके पास पैसा ना हो, थोड़ी वेल्थ कम हो। अगला वर्ड देखते हैं। अगला वर्ड इज इंसिडियस। ये मूवी आपने देखी होगी, इंसिडियस। सो इंसिडियस का मतलब होता है समबडी हु इज हार्मफुल। आपने देखा होगा ना, वो that such a you know eerie C movie है थोड़ी सी, जिसमें घोस्ट आता है, वो आपके लिए हानिकारक होता है। तो that is harmful in a gradual way, धीरे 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 जो आपके लिए हार्मफुल हो उसको बोलते हैं हम insidious. So sugar free is insidious to health. Sugar free आपको एकदम से नहीं मारती, धीरे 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 उसके इफेक्ट्स होते हैं। ऐसा नहीं है कि शुगर फ्री ले रहे हैं तो शुगर आपके अंदर जा ही नहीं रही है, लेकिन धीरे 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 वो आपको इफेक्ट जरूर करती है। तो that is insidious, harmful in a gradual way. तो अब आपके पास ऐसी करते करते हम पहुंच गए हैं अपने सेशन के एंड तक। ये है आपका टेलीग्राम चैनल, जो फटाफट से जाइए, इसको जुड़ जाइए हमारे साथ। और आपको टेलीग्राम चैनल पे ही मैं कोशिश करूंगा कि आपको आर्टिकल्स भी सेंड करूं और कुछ कुछ idiom, spellings, one word substitution ऐसी चीज़ें भी डालता रहूं। तो ये आप ज़रूर जाके इसको स्कैन करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसके अलावा ये सारे बैचेस हैं हमारे, आपके लिए हसल बैच है, सुप्रीम प्लस बैच है, अचीवर्स प्लस बैच है और आपके लिए हमारे पास विक्ट्री बैच भी है जो कि सब आपके लिए है। कोड आपको सिर्फ लगाना है Y713। अगर आप जुड़ जाएंगे हमारे साथ तो आपको मिलेगा यहाँ पर बेहतरीन डिस्काउंट इन सब बैचेस के ऊपर। तो आप जाके कोड लगाना मत भूलिएगा Y713 और जुड़ जाइएगा अपने आशु भैया के साथ, क्योंकि आपके लिए मैं हमेशा हूँ तैयार और आपके सपने को पूरा करेंगे मिलके हम साकार। तो गुड नाइट, शब्बा खैर, फिर मिलेंगे अगले सेशन में। तब तक के लिए ख्याल रखिए, टेक केयर, बाय बाय।